कि खुद को सुधारने की ज्यादा कोशिश करें, हमेशा खुद को सुधारें। काफी लोग सिस्टम को सुधारते हैं, अपलाइन में कमियां देखते हैं, डाउनलाइन में कमियां देखते हैं और बहुत सारी चीजों में कमियां देखते हैं, लेकिन कमियां यदि देखनी है तो सिर्फ किसके अंदर? खुद के अंदर। अपने को करेक्ट करते रहिए हमेशा। सारी चीजों के अंदर अच्छाइयां देखिए, अच्छाइयां देखिए। जो भी व्यक्ति आपकी टीम में जुड़ गया उसकी कमी देखना बंद कर दीजिए, सिर्फ उसकी अच्छाई देखिए। यदि वो पढ़ा लिखा नहीं है तो भूल जाइए पढ़ा लिखा नहीं है, उसका एक्साइटमेंट देखिए। अगर यदि वो मेहनती नहीं है, भूल जाइए वो मेहनती नहीं है, उसकी लिस्ट देखिए, क्या उसके संपर्क बहुत बढ़िया है कि नहीं, उन संपर्कों से और संपर्क निकालने की कोशिश करिए। तो हमेशा हमेशा अच्छाइयां देखिए। एक आदमी से पूछा गया कि यार किस तरीके से बोलना चाहिए, क्योंकि ये बोलने का बिजनेस है। तो कई लोगों के बारे में मैंने देखा है, बहुत सारे लोगों की जवान बड़ी गंदी होती है। गंदी कैसे? इतना काला बोलते हैं, इतना खराब बोलते हैं कि अच्छे से अच्छे आदमी को एक मिनट बोलने से दुश्मन बना लेते हैं। और ऐसे लोगों की टीम नहीं बनती कभी भी। कई लोगों की निगाह बड़ी गंदी होती है। गंदी निगाह वाले कैसे हैं? जो हमेशा छोटी चीजें, कमियां, खराबियां देखते हैं। और कई लोगों के हाथ बड़े गंदे होते हैं, यदि उनके हाथ में पैसा दे दिया तो वो सही ठिकाने पर उसको पहुंचाते नहीं। और ये तीन चीजें जिसकी गंदी हैं, जवान जिसकी गंदी है, आंख जिसकी गंदी है, हाथ जिसके गंदे हैं, ये धंधा उसके लायक है ही नहीं। तो सबसे पहले क्या क्या अच्छा करना है? जवान कितने लोग करना चाह रहे हैं? जवान अच्छी करनी है, अच्छी करनी चाहिए। एक राजा ने एक भविष्यवक्ता बुलाया अपने यहां, भविष्यवाणी करने वाला, और उससे पूछा गया बताओ मेरे बारे में क्या सोचते हो। उसने हाथ दिखाया, पत्रिका दिखाई, अपनी सारी जो भी जो बना रखा था वो सब दिखाया। तो वो जो था पंडित जी, थोड़ी सी जवान उसकी गंदी थी, उसने देखो क्या बोला। उसने बोला कि आपके सामने आपका सारा खानदान खत्म हो जाएगा। क्या बोल दिया? आपके सामने आपका सारा खानदान खत्म हो जाएगा। तुरंत राजा ने एक ताली बजाई, बोला आओ सैनिकों, ले जाओ साले को, फांसी पे लटकाओ इसको। बोला मेरा खानदान बाद में खत्म होगा, तू आज ही खत्म होगा। लेकिन समझ आ रहा है आपको? क्योंकि गंदी जवान वाला आदमी कभी भी दुनिया में कुछ बड़ा काम नहीं कर पाएगा। लेकिन यही बात बोलनी थी, अच्छी जवान से यदि बोलनी थी, कुछ अच्छा करके बोलना था, तो एग्जाम्पल के साथ दिखा रहा हूं कैसे बोलना था। उसको बोलना था कि राजा साहब आपकी उम्र इतनी बड़ी है कि आपके खानदान में आप सबकी उम्रें बहुत बड़ी बड़ी होते हुए देखोगे, इतनी बड़ी उम्र है आपकी। यही बोलना चाहिए था कि नहीं? तो हमेशा नेगेटिव चीज को भी पॉजिटिव करके यदि कैसे बोलना है, अगर हमने इतनी जवान पर काबू पा लिया तो कितने लोग बोलते हैं इसमें बहुत बड़ा काम किया जा सकता है।
किया जा सकता है? तो ये आपको जरूर काम करना है। दूसरा, मैंने देखा है इस बिजनेस में बड़ा आदमी बनने के लिए अपनी लुटिया का आकार बहुत बड़ा करना जरूरी है। कई लोगों की लुटिया कैसे होती है? कई लोगों की लुटिया बीस हजार की नौकरी पर इतनी भरी हुई है कि यदि उसको प्राइवेट नौकरी से बीस हजार रुपए मिल रहे हैं महीने के, तो आप उससे कुछ भी काम नहीं करवा सकते, करेगा ही नहीं। लेकिन कई लोगों की लुटिया जो है वो पचास हजार और एक लाख पे आके बहुत ज्यादा भर जाती है। कितने लोग बोलते हैं लुटिया का आकार बड़ा रखेंगे, थोड़ा सा बड़ा रखेंगे।